आज की वीडियो में हम पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ पर हो रहे अन्याय के बारे में बात करेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक। बीते शुक्रवार 14 जुलाई 2023 से लेकर रविवार 16 जुलाई 2023 तक पाकिस्तान में दो मंदिरों को गिराया जा चुका है। तो चलिए जानते हैं पूरी खबर और साथ में जानते हैं क्या है पाकिस्तान सरकार का बयान इस मामले में। बीते शुक्रवार 14 जुलाई 2023 को पाकिस्तान के कराची में डेढ़ सौ साल पुराना माता मारी के मंदिर को गिराया गया। रात 12 बजे पुलिस बल बुलडोज़र लेकर आई और मंदिर को गिरा दिया गया। वहीं दूसरी ओर इसके 24 घंटे के अंदर पाकिस्तान के सिंध में रॉकेट लॉन्चर से एक और मंदिर को गिरा दिया गया, जिसकी वजह से स्थानीय हिंदू लोगों ने भगवान की मूर्ति को छोटे से कमरे में स्थापित किया। मंदिर को ध्वस्त करने को लेकर तीन बातें निकलकर सामने आ रही है। पहली कि मंदिर की संरचना पुरानी हो गई थी। दूसरी, मंदिर के नीचे खजाना गड़ा हो सकता है। तीसरी ये कि प्रशासन ने ये ज़मीन किसी बिल्डर को बेच दी है, जिसके कारण ये मंदिर गिराया गया। वहीं इस मंदिर के सिलसिले में पाकिस्तान सरकार का बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये मंदिर की संरचना पुरानी हो गई थी, जिसके कारण इसे गिराया गया। तो पाकिस्तान सरकार से सवाल होते हैं कि क्यों हर बार हिंदू मंदिर ही गिराए जाते हैं पाकिस्तान में? क्या किसी मस्जिद को भी पुरानी होने पर पाक सरकार गिरा देती है या उसे रिपेयर करवाती है? तो इस बात का जवाब आप लोगों को इस स्क्रीनशॉट से मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। जहाँ एक और सरकार 200 मिलियन का खर्चा करके मस्जिद को दुरुस्त करवाती है, वहीं मंदिर को पुराना होने का हवाला देते हुए गिरा देती है। एक रिपोर्ट की माने तो 1990 के दशक में पाकिस्तान सरकार ने 408 हिंदू मंदिरों को तुड़वाया और वहाँ कहीं मदरसा, कहीं हॉस्पिटल, कहीं मॉल जैसी चीज़ें बनवा दी। तो क्या ये मानना सही होगा कि पाकिस्तान जैसे इस्लामिक देश में माइनॉरिटीज़ का रहना मुश्किल हो गया है? क्योंकि बीते महीने में पाकिस्तान के एक गुरुद्वारे में सरदारों को कीर्तन तक करने से रोक दिया गया था और इस प्रकार की घटना पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ के लिए आम होती जा रही है। अब इस सारी घटना के पीछे खुद पाकिस्तान प्रशासन का हाथ है, ये कहना तो बहुत मुश्किल होगा, लेकिन पाकिस्तान की न्याय प्रणाली पर यह सब बातें सवाल खड़ा करती हैं। पाकिस्तान में कभी कोई वीडियो आते हैं जहां बुजुर्ग हाथ जोड़े हुए ये गुजारिश करते हैं कि उनके बच्चे को बचा लिया जाए, कि कैसे उनके बच्चों का अपहरण होता है, जिसके बाद उनका धर्म परिवर्तन करवा दिया जाता है। तो कभी मंदिरों को तोड़ने की खबर सामने आती है, तो कभी गुरुद्वारे जैसी पवित्र जगह पे तलवारें लहरती हुई नजर आती है। बंटवारे के समय पाकिस्तान को जो धरोहर दी गई थी, क्या पाकिस्तान को उसे संभाल के रखना चाहिए या इस तरीके से मिटा देना चाहिए? क्योंकि आने वाले भविष्य में क्या पता भारत और पाकिस्तान के रिश्ते दुरुस्त हों, भारत और नेपाल जैसे देश में रहने वाले हिंदू पाकिस्तान में इन मंदिरों का दौरा करने आए, जिससे पाकिस्तान को उसकी व्यवस्था सुधारने में मदद मिले। इन सभी बातों को देखकर यही विचार सामने आता है कि कहीं पाकिस्तान का अंत नज़दीक तो नहीं। अपनी राय कमेंट करके दें और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए और जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। जय हिंद।